जैसे कि आप सब को पता है आज सिक्षक दिवस है इसी अफसर को ध्यान में रखते हुए आज हम आपके टीचर्स के लिए यह खास पोस्ट लेकर आए हैं आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे Android एपस के बारे में बताएंगे जिसके इस्तमाल से आप अपने काम को असान बना सकते हैं आगे के वीडियो में हम कुछ ऐसे एप्स के बारे में बात करेंगे जिसे आप टेबलेट और स्मार्टफोन दोनों पर अराम से चला सकते हैं यदि आप कोई सिक्छक है तो आज इस वीडियो को अंध तक जरूर देखे अगर आप सिक्छक नहीं भी हो तो इस वीडियो को अपने सिक्छक के साथ सैर कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस एप को USA में करीब 90-30 स्कूलों में इस्तमाल किया जाता है सिक्छकों के लिए यह बड़ा काम का एप है इस एप में आपको काफी सारे फीचर दिये गए हैं जिसके इस्तमाल से आप अपने स्टूडेंट के साथ जुड़े रह सकते हैं साथ में ही आप इसमें अलग-अलग ग्रूप भी बना सकते हैं इसे आप स्कूल का सोशल एप कर सकते हैं सिक्षक एस्तूडेंट और उनके पैरेंट्स के साथ इस एप में सीधा मेसेज कर सकते हैं दूसरे नम्मर पर है गूगल क्लास रूमर यह गूगल द्वारा बनाया गया एप है जो पूरी तरह से मुप्त है साथ में ही आपको इसमें काफी सारी सुभिदाई भी दी गई है आप क्लास रूम को अपने कम्प्यूटर, लैप्टॉप, टैबलेट और स्मार्टफोन सभी जगह पर एक साथ चला सकते हैं जैसे अगर आप घर पर है और आपने कोई नोट अपने कम्प्यूटर पर लिखा हो तो क्लास रूमर की मदद से आप बात में उसे अपने स्मार्टफोन पर भी खोल कर पर सकते हैं यह एक काफी अच्छा फीचर है इसके साथ ही आपको इसमें प्रोजेट नोट गूगल ड्राइव पर सेब भी कर सकते हैं यहाँ पर एक दुस्रे के साथ मिलकर असाइमेंट भी आप पूरी कर सकते हैं गूगल ड्राइव, गूगल, स्नेप सीट और बाकी गूगल के अप्लिकेशन भी इसमें आपको इस्तमाल करने के लिए मुफ्थ मिलते हैं तीसे नम्मर पर है बाइजूस लॉगिंग एप यह एप टीचर और स्टुडेंट दोनों के लिए ही काफी अच्छा है स्कूल सिले बस के अनुसार आपको इस एप में काफी अच्छे वीडियोस दिये गए हैं इस एप को इंडिया में काफी फेमस हो गया है अगर आप सिच्चक है तो इन वीडियो को देखकर आप अपने स्टुडेंट को और भी अच्छे से सिखा और समझा सकते हैं यह एक काफी अच्छा प्लैटफोर्म है लेकिन आपको बता दे कि यह पैड एप है फिलाल तो आज के लिए बस इतना ही उपर बताए गए इस एपस के समबंदित आपको कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कॉमेंट कर हमसे पूछ सकते हैं आपके सारे सवाल का जबाब हम जरूर देंगे आज इस पोस्ट को अपने सिक्छकों के साथ जरूर सैर कीजिए